गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम कक्षा सात हिंदी बसंत भाग दो का पहला पाठ हम हम पंछी उन्मुक्त गगन के, जो एक कविता के रूप में आपके सामने प्रस्तुत है और इस कविता के जो कवि हैं वो शिव मंगल सिंह सुमन हैं। प्रस्तुत पंक्तियों का सरलार्थ करने से पूर्व हम आपको यह बता दें कि इस कविता में पंछियों की व्यथा का वर्णन किया गया है। पंछी अपनी व्यथा यहाँ पर प्रकट कर रहे हैं। वह कहते हैं कि हमें खुले आकाश में उड़ना पसंद है, हमें गुलामी का जीवन जीना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। गुलामी का जीवन जीने से बेहतर हम मर जाना पसंद करेंगे। तो हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। यानी हम पंछी उन्मुक्त मीन्स आज़ाद, गगन के गगन मीन्स आकाश। हम जो पंछी हैं, हम जो पक्षी हैं, वो खुले आकाश में विचरण करने वाले हैं, उड़ने वाले हैं। पिंजरबद्ध न गा पाएँगे, पिंजरे में बंद होकर हम अपनी खुशी के गीत नहीं गा पाएँगे। कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। हमारे जो पुलकित पंख मीन्स कोमल पंख हैं, वह कनक तीलियों मीन्स कनक मीन्स सोना, तीन तीलियों मीन्स सलाखें, जो सोने की सलाखें हैं उनसे हमारे जो कोमल पंख हैं वह टकरा कर क्या हो जाएँगे, टूट जाएँगे। हम जो पंछी हैं, पक्षी हैं, हमेशा खुले आकाश में उड़ने वाले हैं और हम पिंजरे में बंद होकर अपनी खुशी के गीत नहीं गा पाएँगे। हमारे जो कोमल पंख हैं वह सोने की सलाखों से टकराकर टूट जाएँगे। आगे बढ़ते हैं। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। यानी दूसरी पंक्ति में पंछी जो अपना भाव व्यक्त कर रहे हैं कि हम बहता जल पीने वाले, हम जो पंछी हैं वो बहते जल को पीना पसंद करते हैं। मर जाएँगे भूखे प्यासे, पिंजड़े में बंद होकर हम क्या हो जाएँगे, भूखे प्यासे मर जाएँगे। कहीं भली है कटुक निबोरी, भली मीन्स अच्छी, कटुक मीन्स कड़वी, निबोरी नीम का फल। यानी कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। कनक कटोरी मीन्स है, कनक मीन्स सोना, कटोरी जो कटोरी मीन्स कटोरी या प्याला और मैदा जो उसका खाना होता है। यहाँ पे चिड़िया यह बता रही है कि चाहे आप हमें सोने की पिंजरे में बंद करके सोने की कटोरी में हमारा कितना भी प्रिय खाना हमें दे दें, उससे कहीं बेहतर है कटुक निबोरी। कटुक निबोरी मीन्स कड़वी नीम का फल, जो कड़वा नीम का फल है, हम उससे इस सोने की कटोरी में आप चाहे हमें कितना भी बेहतर खाना दे दें, कितना ही अच्छा खाना दे दें, उससे बेहतर हम जो है कड़वा नीम का फल खाना पसंद करेंगे। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। यानी स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में, स्वर्ण श्रृंखला सोने की जंजीरों में बांधने से क्या होगा? अगर आप हमें पिंजरे में बंद कर देंगे और सोने की जंजीर से हमें बाँध देंगे तो हम क्या करेंगे? हम अपनी गति, अपनी चाल, उड़ान सब भूल जाएँगे। हम अपनी चाल, अपनी गति और अपनी उड़ने का जो स्वभाव है उसको हम पिंजरे में बंद होकर क्या हो जाएँगे? भूल जाएँगे। बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। अब हम केवल सपने में ही यह महसूस कर सकते हैं। तरु मीन्स पेड़, फुनगी मीन्स शाखा। अब हम पेड़ों की शाखा पर झूला कैसे झूलें या उन ऊँची ऊँची शाखाओं पर कैसे जाएँ, यह हमारे लिए केवल अब एक सपना रह गया है। यानी चाहे आप हमें चिड़िया जो पक्षी हैं जो यहाँ पे यह बता रही हैं कि अगर आप हमें पिंजरे में बंद करके हमें सोने की जंजीरों से बांधेंगे तो हम अपनी गति, अपनी चाल और अपनी उड़ा, उड़ान, अपनी उड़ान सब भूल जाएँगे। जो उनका स्वभाव है उसको हम क्या कर देंगे? भूल जाएँगे। और हमारे लिए केवल यह एक सपना रह जाएगा कि हम तरु की फुनगी पर के झूले, हम जो पेड़ की शाखाओं पर हम झूला झूलते हैं, ऊँची ऊँची शाखाओं पे जो हम जाते हैं, यह हम, यह हमारे लिए केवल एक सपना मात्र रह जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। यानी हमारे ऐसे अरमान थे कि हम नीले नभ, नीले नभ मीन्स, नभ मीन्स यहाँ पे आसमान है, यानी नभ का मतलब है आसमान। हमारे जो अरमान थे वो ये थे कि हम नीले आकाश की सीमा को छू जाना चाहते थे, जिसकी कोई सीमा अनंत तक हम उसको छूना चाहते थे। लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। और हमारी जो लाल जो चोंच है, और हम उससे यह चाहते थे कि हम जो तारे रूपी अनार के दाने हैं, उसको हम अपनी लाल चोंच से चुगना चाहते थे। यह उन पक्षियों की अभिलाषा थी। यानी ऐसे थी अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने हमारे ऐसे अरमान थे कि हम उस नीले आसमान की सीमा को छू जाना चाहते थे और अपनी लाल चोंच से और अपनी जो हमारी लाल चोंच से हम उसको तारे रूपी अनार के दानों को चुगना चाहते थे। यह हमारी अभिलाषा थी, यह हमारे अरमान थे। इसके बाद हम आगे जाएँगे। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा हो, होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। यानी होती सीमाहीन क्षितिज, सीमाहीन यानी सीमाहीन का मतलब है बहुत दूर दूर तक, जिसकी कोई सीमा नहीं है। क्षितिज मीन्स धरती और आकाश के मिलन का केंद्र। और हमारे इन पंखों में इतनी होड़ लगी हुई है, हम उस सीमा को छूना चाहते हैं, उस क्षितिज को छूना चाहते हैं जिसकी कोई सीमा नहीं है। यह हमारे पंखों में इसकी होड़ लगी हुई है। या तो क्षितिज मिलन बन जाता या उस क्षितिज से हमारा मिलन हो जाता। अगर ऐसा नहीं हो पाता या तंती सांसों की डोरी, अगर ऐसा नहीं हो पाता या हम मर जाते, हमारी सांस हमसे उखड़ जाती या अर्थात हम मर जाते। अगर ऐसा नहीं होता, उनकी अभिलाषा क्या थी? होती सीमाहीन स्थिति से इन पंखों की होड़ाहोड़ी। हम इन पंखों में हमारी इतनी होड़ मची हुई है कि हम इस सीमाहीन, जिसकी कोई सीमा नहीं है, उस क्षितिज से मिलना चाहते थे, हम उस क्षितिज तक पहुंचना चाहते थे हम। या तो क्षितिज मिलन बन जाता या हम उस क्षितिज, उस केंद्र बिंदु से, जो धरती और आकाश का केंद्र बिंदु है, उससे हमारा मिलन हो जाता। अगर ऐसा नहीं हो पाता तो या तंती सांसों की डोरी या हमारी सांसों की डोरी टूट जाती या हम मर जाते। आगे बढ़ते हैं। नीड़ न दो चाहे टहनी का, नीड़ मीन्स होता है घोंसला, चाहे तुम हमें घोंसला न दो चाहे टहनी का, तुम चाहे हमें टहनी में क्या दो, हमें घोंसला न बनाने दो। आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, जो हमारा आश्रय है, हमारा घोंसला है, चाहे तुम उसको क्या कर दो, छिन्न भिन्न कर डालो, उसको नष्ट कर डालो।
लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। अगर हमें ईश्वर ने जो पंख दिए हैं, आकुल मीन्स होता है परेशान, उस परेशानी भरे उड़ान में आप क्या मत करो, विघ्न मतलब बाधा मत डालो। एक बार फिर से इसको समझ लेते हैं। नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। यानी नीड़ मीन्स घोंसला न दो, चाहे तुम हमें घोंसला अपनी टहनी में हमें घोंसला न बनाने दो, चाहे तुम क्या करो आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो। हमारा जो घर है, जो आश्रय है, जो घोंसला है, उसको छिन्न भिन्न, उसको तुम नष्ट कर डालो। लेकिन पंख दिए हैं तो, लेकिन जो भगवान ने, ईश्वर ने हमें जो पंख दिए हैं, उस आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। आकुल मीन्स है यहाँ पे परेशानी, उस परेशानी भरी उड़ान में तुम हमारी बाधा न डालो। तो यहाँ पर इस कविता में कवि ने पंछियों के माध्यम से, पक्षियों के माध्यम से स्पष्ट किया है कि जो पंछियों का जो स्वभाव है वह खुले आसमान में उड़ने का है, विचरण करने का है। उन्हें गुलामी भरा जीवन बिल्कुल भी पसंद नहीं है और चाहे आप उन्हें पिंजरे में कितनी ही सुख सुविधाएँ दे दें, उन्हें सोने के पिंजरे में बंद कर दें, उन्हें सोने की जंजीर में बाँध दें, और चाहे आप उन्हें कितना ही उनका मनपसंद खाना दे दें, लेकिन उस पिंजरे रूपी कैद से रहने से बेहतर वह जो है मरना पसंद करेंगे, क्योंकि उनका जो स्वभाव है वह सिर्फ खुले आकाश में उड़ना है। तो यह पंक्ति, यह कविता यहाँ पर समाप्त होती है। इसके बाद हम आगे इसके प्रश्न उत्तरों को आपको कॉपी में कराएँगे।